Hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. Student, जितने बच्चे class 10th में है अर्धवार्षिक परीक्षा देने वाले हैं उनके लिए वीडियो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अर्धवार्षिक परीक्षा में आप लोगों को विज्ञान का बताने वाला हूं। हिंदी का कुछ दिन पहले बताया था, बहुत सारे स्कूलों में पेपर हो गया है, बहुत सारे बच्चे कमेंट किए थे सर जो आपने बताया था हंड्रेड परसेंट पूरा का पूरा पेपर वही छप के आया था। तो चलिए बहुत अच्छी बात है, सत्तर में सत्तर आप लोग लेकर चले आए हैं। इसी तरह विज्ञान में भी आप लोग सत्तर में सत्तर में लेकर चले आइए, पूरा का पूरा कंप्लीट सोल्यूशन बताने वाला हूँ। तो जितने बच्चे कक्षा 10 में है अर्धवार्षिक परीक्षा उनका होने वाला है, उनके यहाँ वीडियो भेज दो आराम से, ताकि वो बच्चा पढ़ के आराम से सत्तर में सत्तर नंबर लेकर चला है। देखिए दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार पच्चीस सत्रह है यहाँ पे अर्धवार्षिक परीक्षा, और अर्धवार्षिक परीक्षा में धमाल मचाना आप लोगों को, उसमें भी टोटल पूरा ओवरऑल स्कूल पंचानवे परसेंट लेकर आना आप लोग, पूरे स्कूल टॉप कर देना अर्धवार्षिक परीक्षा में आप लोग। अनुक्रमांक और यहाँ पे नाम अपना डाल लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे इस पेपर को हल करने के लिए आपके पास समय रहेंगे तीन घंटे पंद्रह मिनट। तो तीन घंटे पंद्रह मिनट क्या करोगे आप, दो घंटे में करके पेपर चले आना, दो घंटे में इस पेपर को पूरा कर देना। अर्धवार्षिक पेपर है, पूरा सोल्यूशन बता रहा हूँ, आगे से ये सब कुछ मालूम है आप लोगों को, बस पढ़ के जाइए, लिख के आइए। यहाँ पे सामान्य निर्देश दिया गया है, एक बार पढ़ ही लेता हूँ सामान्य निर्देश। पहला बोला कि प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। पंद्रह मिनट में इस पेपर को पढ़ लीजिए आराम से आप, और तीन घंटे में सॉल्व कर दीजिए। दूसरा है कि प्रश्न पत्र दो खंडों में है, एक तो खंड अ दूसरा खंड ब में विभाजित है, दो खंडों में यह पेपर बना हुआ है। इसके बाद खंड अ तथा खंड ब में तीन उपखंड दिए गए हैं, क ख ग में विभाजित है। तो ऑलरेडी आपको मालूम है तीन उपखंड होगा ही होगा, क्योंकि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के प्रश्न बने हैं, तो तीनों अलग अलग खंड के तो होंगे ही। इसके बाद प्रश्न पत्र के खंड में बहुविकल्पीय प्रश्न है, जिसमें सही विकल्प का चुनाव कर ओएमआर शीट पर नीले अथवा काले बॉल पॉइंट पेन से सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से भरे। वही चीज है कि खंड में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा और उसका उत्तर आपको ओएमआर शीट पे देना होगा, नीले पेन से रंगिए या काले पेन से रंगिए। फिर बोला है कि खंड में बहुविकल्पीय प्रश्न है तो प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है, मतलब एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एक नंबर का, ये बात हम लोगों को भी मालूम है। आगे बढ़ते हैं, खंड ब में वर्णनात्मक प्रश्न है, खंड ब में आपके पचास नंबर के वर्णनात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके बाद है अगला, प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके निर्धारित अंक दिए गए हैं, मतलब हर एक प्रश्न के आगे आपको बताया गया होगा कि प्रश्न एक नंबर का है, दो नंबर का है, चार नंबर का है, छह नंबर का है, हर एक प्रश्न के आगे लिखा हुआ मिलेगा। इसके बाद है खंड ब के प्रत्येक उपखंड के सभी प्रश्न एक साथ करना आवश्यक है, प्रत्येक उपखंड नए पृष्ठ से प्रारंभ किया जाए। कहने का मतलब है कि उपखंड क आपने फिजिक्स वाला किया, अब ख करने जा रहे हो केमिस्ट्री वाला, तो उसको नए पृष्ठ से आप लिखना चालू कीजिएगा। ग वाला बायोलॉजी वाला करने जा रहे हो तो उसको नए पृष्ठ से आप प्रारंभ कीजिएगा। इसके बाद सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। बस यह था निर्देश। अब हम लोग देखेंगे पेपर। देखिए यही तो पेपर आप लोगों का अर्धवार्षिक है, इतना ज्यादा सिंपल है। सबसे पहले खंड अ है, बहुविकल्पीय प्रश्न है, इसमें भी सबसे पहले उपखंड क, उपखंड मतलब क मतलब फिजिक्स के प्रश्न आए हुए हैं। देखिए बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एक एक नंबर के हिसाब से बीस नंबर मिलेगा। प्रश्न देखिए कितने सिंपल सिंपल है, बहुत ज्यादा। पहला प्रश्न आंख बंद करके ही आप आंसर मार के चले आओगे कि यदि आपतन कोण आई तथा अपवर्तन कोण आर हो तो अपवर्तित किरण विचलित होगी। मेरे प्यारे बच्चों, अगर आपतन कोण आई है, अपवर्तन कोण आर हो, तो कैसे मालूम चलेगा कि कितना एंगल पे मुड़ा है?
ठीक है, तो कैसे मालूम चलेगा? तो सिंपल है कि आपतन कोण में से अपवर्तन कोण घटा दीजिए, मतलब sine i upon sine r. अगर आपको कोण ज्ञात करना है कि कितना एंगल तक मुड़ा है तो सिंपल है कि आपतन कोण में से अपवर्तन कोण घटा दीजिए, आपको मालूम चल जाएगा कितना एंगल तक विचलित हुआ है। इतना ही ज्यादा सिंपल प्रश्न देखिए क्या दिया हुआ है। ताप बढ़ाने पर किसी चालक का विद्युत प्रतिरोध, क्या आपको नहीं मालूम है कि ताप बढ़ाओगे तो किसी चालक विद्युत का प्रतिरोध भी बढ़ता है? बात खत्म। चलिए समझ में आ गया ना कि ताप बढ़ाएंगे तो चालक का विद्युत प्रतिरोध भी बढ़ता है। आगे बढ़ेंगे, देखिए तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न बहुत ज्यादा सिंपल है, देखते हुए आंसर कर डालोगे, इतना ज्यादा सिंपल है। क्या है कि प्रिज्म द्वारा विचलन अधिकतम होता है। तो जब यह प्रिज्म है और जब इससे श्वेत प्रकाश किरण जाती है तो सात रंगों में विभक्त होती है, आपको भी मालूम है। तो सात रंगों में सबसे अधिक विचलन किस रंग का होता है? तो बैगनी रंग का। किसका है? बैगनी रंग का होता है। तो तीसरे का ए वाला जो राइट आंसर हो जाए। और कम पूछ दे कि कम क्या हो, तो कम के, कि, किस रंग के लिए होता है? लाल रंग के लिए होता है। तो ये दोनों बातें याद रखना आप लोग। चौथा प्रश्न देखिए क्या है, एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या 20 सेंटीमीटर, इसकी फोकस दूरी। दर्पण कौन सा है? अवतल दर्पण। वक्रता त्रिज्या दिया है मतलब आर का वैल्यू दिया है 20 सेंटीमीटर। यहाँ पे आपका अवतल दर्पण है, वक्रता त्रिज्या माइनस में होगा। इसके बाद फोकस दूरी पूछा एफ, तो एफ बराबर क्या होता है? आर बटे के टू, फार्मूला आपको भी मालूम है। तो यहाँ आर का वैल्यू कितना? माइनस के बीस बटे में दो, घटा दो तो यहाँ एफ बराबर कितना आ जाएगा? माइनस के दस सेंटीमीटर, और माइनस के दस सेंटीमीटर फोकस दूरी आ गया, जो कि बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो गया। तो ऐसे ऐसे प्रश्न है अर्धवार्षिक में कि आप पूरा आंख बंद करके जाओगे, पूरा सत्तर में सत्तर में लेकर आओगे। अब लीजिए देखिए ये प्रश्न पूछ लिया पांचवा कि एक प्रोटॉन पर विद्युत आवेश की मात्रा होती है। अब बताइए ये प्रश्न किस व्यक्ति को नहीं मालूम होगा कि एक प्रोटॉन पर विद्युत आवेश की मात्रा कितना होती है? एक दशमलव छह गुणे दस पे पावर माइनस उन्नीस कूलाम। बात खत्म। अब ये प्रश्न कोई पूछा है, इतना सिंपल सिंपल प्रश्न दिया हुआ है। इसके बाद है किसी तार की लंबाई उसकी प्रारंभिक लंबाई के तीन गुना करने पर उसका प्रतिरोध। मेरे प्यारे बच्चों अगर तीन गुना उसके प्रारंभिक लंबाई कर रहे हो तो प्रतिरोध भी कितना हो जाएगा? उसका तीन गुना ही होगा। तो बात खत्म, बी वाला ऑप्शन जो है राइट आंसर हो जाएगा। इतने ज्यादा सिंपल सिंपल प्रश्न है, एक बार बस देख के गए हो गए, पूरा का पूरा प्रश्न करके चले आओगे। सातवां है कि स्वस्थ आंख के लिए दूरस्थ बिंदु। स्वस्थ आंख के लिए मतलब होता है मेरे प्यारे बच्चों कि अगर आपकी आंखें बिल्कुल स्वस्थ हैं, अगर आपकी आंखें बिल्कुल क्या है स्वस्थ हैं, तो आप कितना दूर तक देख सकते हो? तो भाई देखिए हम लोगों की आंखें स्वस्थ हैं, हम तो लोग चंद्रमा को भी देख लेते हैं, सूर्य को भी देख लेते हैं। तो चंद्रमा और सूर्य की दूरी कितनी है? अनंत दूरी है। तो बात यही है कि अगर हमारी आंखें बिल्कुल स्वस्थ हैं तो हमारा दूरस्थ बिंदु क्या होगा? अनंत पर होगा। क्या होगा? अनंत पर होगा। डी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ से उपखंड ख स्टार्ट हो गया। उपखंड ख मतलब केमिस्ट्री के प्रश्न है। यहाँ से अब चलेंगे आपके केमिस्ट्री वाले प्रश्न, प्रश्न नंबर आठवां से। क्या है यहाँ पे F E two O three plus two A L, A L two O three plus two F E, ये अभिक्रिया आप देख रहे हो, कह रहा है कि दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कि यहाँ पे फेरस ऑक्साइड और एल्युमिनियम दोनों आपस में मिल रहे हैं। तो ये एल्युमिनियम क्या कर रहा है कि इस एफ ई को, लोहा को देखिए इस साइड अलग कर दिया और ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके मिल गया। तो अधिक अभिक्रियाशील वाला तत्व अगर कम अभिक्रियाशील वाले तत्व को उसके ही स्थान से उसको विस्थापित कर दे तो उसे हम बोलते हैं विस्थापन अभिक्रिया। मतलब यहाँ पे कौन सा अभिक्रिया होगा, विस्थापन अभिक्रिया वाला, डी वाला जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, विस्थापन अभिक्रिया। तो आठवें का डी। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर नाइन देखते हैं। प्रश्न नंबर नाइन देखिए, ये भी कोई प्रश्न है, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो उसका पीएच मान संभवतः होगा। मेरे प्यारे बच्चों, मैंने एक ट्रिक बताया था अनिल, क्या बताया था, अनिल। तो मैंने कहा था कि नीला को अगर लाल कर दे तो उसे अम्ल कहते हैं, लेकिन यहाँ लाल लिटमस को अगर नीला कर रहा है तो उसे बोलते हैं क्षार। क्या बोलते हैं, क्षार। तो क्षार का पीएच मान कितना होता है आपको मालूम है, सात से अधिक ही होगा, सात से अधिक मतलब दस, और जितने भी हैं सभी सात से कम है, सात से अधिक मतलब दस जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब बताइए कितना सिंपल है, ऐसे ऐसे प्रश्न अर्धवार्षिक में पूछे गए हैं आपके। इसके बाद है कि निम्न में प्रबल क्षार है, मतलब इन चारों ऑप्शन में से कौन जो है प्रबल क्षार है, तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड कहाँ गया, के ओ एच, ये सबसे ज्यादा प्रबल क्षार है। बी वाला ऑप्शन जो है राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न लो, आराम से पढ़ लो। सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु की संख्या, तो सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु की संख्या कितनी होती है, तो दो होती है। ठीक है, क्या होती है, दो होती है, क्योंकि H two S O four होता है सल्फ्यूरिक अम्ल, H two S O four, तो उसमें परमाणु की संख्या हाइड्रोजन कितनी है, दो ही है। इसके बाद देखिए क्या है, बारहवां, निम्नलिखित में से कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित करती है, तो विस्थापित वही करेगी हाइड्रोजन से, जो हाइड्रोजन से अधिक अभिक्रियाशील वाला होगा, तब अभिक्रियाशील होता क्या है, मैग्नीशियम। कभी कभी मैग्नीशियम देखे नहीं जिंक देता है, बाकी ये सभी कम है, ये सभी क्या है, कम अभिक्रियाशील है, वो कभी भी हाइड्रोजन को विस्थापित नहीं कर सकती हैं। जब भी करेगा तो मैग्नीशियम, क्योंकि मैग्नीशियम हाइड्रोजन से अधिक अभिक्रियाशील है। मैग्नीशियम कभी कभी ऑप्शन में ना देखे जिंक दे देता है, तो दोनों याद रखना आप लोग, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर तेरह, निम्नलिखित में से अम्लीय लवण है। अब इसमें बताना है कि अम्लीय लवण कौन है, तो सोडियम हाइड्रोसल्फेट कहाँ गया, N A H S O four, ठीक है, बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ये ऐसे ऐसे प्रश्न पूछे गए हैं कि बिल्कुल आंख बंद करके चले आओगे मेरे प्यारे बच्चों कर कर। उपखंड का बायोलॉजी का प्रश्न है, तो देखो बायोलॉजी के भी प्रश्न बहुत सिंपल ही सिंपल इसमें है, जिसमें प्रश्न नंबर यहाँ पे फोर्टीन है, क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा पादप हा, हामांश है, ठीक है, तो यहाँ पे तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा जिब्रेलिन, क्या हो जाएगा, जिब्रेलिन, बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, पंद्रहवां प्रश्न देखिए क्या है कि निम्न में से किस पौधे में पुष्प एक लिंगी होते हैं, मतलब कौन से पौधे में जो पुष्प होते हैं वो एक लिंगी होते हैं मेरे प्यारे बच्चों। तो यहाँ पे हो जाएगा आप लोगों का पपीता, कहाँ दिख रहा है प्रश्न नंबर पहला, मतलब पहला वाला ऑप्शन, सॉरी पपीता जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद सोलहवां देखो, पराग नली में नरयुग्मक की संख्या होती है, तो पराग नली में नरयुग्मक की संख्या कितनी होती है, टोटल कितनी होती है, दो होती है। बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कितना सिंपल सिंपल प्रश्न है। मनुष्य के प्रत्येक जबड़े में और चवर्णक दंतों की संख्या, तो चवर्णक दंतों की संख्या तो छह होती है, सी वाला ऑप्शन। देखिए इतने सिंपल सिंपल प्रश्न है। ये वाला भी प्रश्न सिंपल है कि मेरुरज्जु से निकलने वाली मे, मेरु तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है, तो इकतीस जोड़े होते हैं। कितने जोड़े होते हैं? इकतीस जोड़े होते हैं। बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे जब बढ़ेंगे प्रश्न नंबर उन्नीस, तब पराग कोश में होते हैं। देखिए इसमें एक मिस्टेक था कि वो उन्होंने गलत ही टाइपिंग उन्होंने करवाया था, क्योंकि पराग कोश में ये ऑप्शन अंड बीजांड नहीं होता है, पराग कण होते हैं, पराग कण, ठीक है। तो यहाँ स्कूल वाले ने गलत करवाया है क्योंकि पराग कोश में पराग कण होते हैं। डी वाला ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। हो जाता भाई सबसे मिस्टेक। इसके बाद बीसवां है, एफ टू पीढ़ी में तीन दशमलव एक अनुपात प्राप्त होता है। तो एफ टू पीढ़ी में तीन दशमलव एक अनुपात किसमें होता है? एक संकर क्रॉस में। क्या होता है? एक संकर क्रॉस में होता है। ये वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो बीस ऑब्जेक्टिव हमने बता दिया, ठीक है। अब हम देखेंगे पचास नंबर वाले प्रश्न में। देखिए यहाँ से आपका स्टार्ट होता है खंड ब। खंड ब में वर्णनात्मक प्रश्न कितने नंबर के लिए? पचास नंबर के लिए। उसमें भी सबसे पहले उपखंड क स्टार्ट हुआ है। उपखंड क मतलब फिजिक्स वाले प्रश्न स्टार्ट हुआ है। आ, प्रश्न नंबर इक्कीस, प्रश्न नंबर इक्कीस चार नंबर का प्रश्न है, न्यूमेरिकल है कि पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी उत्तल दर्पण से कोई बिंब दस सेंटीमीटर दूरी पर रखा है, प्रतिबिंब की स्थिति तथा प्रकृति ज्ञात कीजिए। स्थिति का मतलब होता है वी का वैल्यू और प्रकृति का मतलब एम का वैल्यू पूछा है। देखिए एक पेज ले लेता हूँ, बहुत ज्यादा भारी नहीं है, बहुत ही ज्यादा सिंपल है, कैसे इसको हल करेंगे। पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी दिया है, ठीक, तो फोकस दूरी यहाँ एफ, एफ बराबर कितना दिया है? पंद्रह सेंटीमीटर। तो एफ बराबर पंद्रह सेंटीमीटर लिख देते हैं, पंद्रह सेंटीमीटर। हालांकि यहाँ पे उत्तल दर्पण है तो एफ जो होगा प्लस में होगा, ठीक है, ये बात आप लोग भी जानते हो। और यू बराबर वस्तु कितनी दूरी पर रखी है, तो वस्तु दस सेंटीमीटर दूरी पर रखी है। और वस्तु चाहे वो कौन सा भी दर्पण हो, उत्तल दर्पण हो चाहे अवतल दर्पण हो, वस्तु हमेशा माइनस में होता है, तो ये हो जाएगा माइनस दस सेंटीमीटर। पूछा कि आपसे वी का वैल्यू पूछा है कि वी बराबर बताइए और इसकी प्रकृति बताइए कैसे होगा। चलिए यहाँ पे लिखेंगे हम लोग दर्पण सूत्र। क्या लिखेंगे? दर्पण सूत्र, क्योंकि दर्पण सूत्र से ही इस प्रश्न को लगाया जा सकता है। तो चलिए दर्पण सूत्र क्या कहता है, मैं एक पेन ले लेता हूँ रेड वाली ताकि सब कुछ अच्छे से दिखे। तो दर्पण सूत्र कहता है कि वन बटे एफ बराबर वन बटे वी और प्लस वन अपान के यू, यह होता है दर्पण सूत्र। अब दर्पण सूत्र मालूम चल गया तो यहाँ लिखिए वन बटे एफ, एफ का वैल्यू कितना है पंद्रह बराबर वन बटे वी का वैल्यू ज्ञात करना है, प्लस वन अपान यू का वैल्यू कितना है माइनस के दस है। जब इसको हम लोग हल करेंगे तो ये हो जाएगा आप लोगों का एक बटे के पंद्रह और बराबर वन बटे के वी, और यह माइनस इस प्लस में गुणा होगा तो माइनस एक बटे के कितना हो जाएगा दस। अब यहाँ क्या करेंगे हम लोग, एक बटे पंद्रह माइनस एक बटे दस इधर आएगा तो प्लस एक बटे दस बराबर वन अपान के क्या हो जाएगा वी। अब यहाँ पे सिंपल एलसीएम ले लो, एलसीएम पंद्रह और दस का एलसीएम तीस होता है तो पंद्रह दूनी के तीस और दस तिहाई तीस बराबर वन अपान we. समझ में आ रहा है ना, तीन दो पाँच, पाँच बटे तीस बराबर वन बटे V. Simple, हमें वी ज्ञात करना है तो वी को हम ऊपर कर देंगे तो तीस हमारा ऊपर चला जाएगा, पांच हमारा नीचे आ जाएगा, तो पांच छह के तीस, तो वी बराबर कितना आ गया छह सेंटीमीटर, मतलब छह सेंटीमीटर दूरी पर बनेगा। और वी आपका कैसा है, प्लस में है, प्लस में है तो यह दर्शाता है कि आभासी तथा सीधा बनेगा। कैसा बनेगा, आभासी। प्रकृति उसकी कैसी होगी, आभासी तथा कैसा बनेगा, सीधा बनेगा, यह उसकी प्रकृति हो गई। क्लियर, बस चार नंबर मिल गया आप लोगों का। इतना ही काम करना है, इतना ही काम करके आइएगा, चार नंबर आप लोगों को मिल गया। इसके बाद है बाईसवां, बाईसवां है ओम का नियम लिखिए। ऐसा हो ही नहीं सकता कि ओम का नियम न दे। ओम का नियम लिखिए और कितने नंबर के लिए प्रश्न है, चार नंबर के लिए। चलिए ओम का नियम देखते हैं। चलिए देखिए मैंने बहुत अच्छे तरीके से लिखा है। सबसे पहले ओम का नियम हेडिंग डालोगे। कहता है ओम का नियम कि यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था जैसे उसकी लंबाई ताप में परिवर्तन न हो तो उसमें प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उसके सिरों पर लगाए गए विभवांतर के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। बस यदि चालक के सिरों पर लगाया गया विभवांतर V हो और उसमें बहने वाली धारा अगर आई हो तो हम कहेंगे V जो है वह यहाँ पे अनुक्रमानुपाती होता है I के, ठीक है। और इसके बाद तब अनुपाती को चिन्ह हटाएंगे तो यहाँ पे एक नियतांक लगा देंगे V बराबर I R, चाहे V बराबर आर आई कहिए चाहे V बराबर I R कहिए, यही है ओम का नियम। और यहाँ आर एक नियतांक होता है और जिसे उस चालक के हम लोग क्या कहते हैं, प्रतिरोध कहते हैं। बस ओम का नियम हो गया भाई, इतना ही ओम का नियम है। चार नंबर आप लोगों का बिल्कुल क्या हो गया, यहाँ से फिक्स हो गया। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। आ, अगला प्रश्न देखिए क्या है। आ, प्रश्न नंबर यहाँ पे आप लोगों का तेईसवां। देखिए अब ये प्रश्न नंबर तेईस क्या है, न्यूमेरिकल आ गया। बोला है कि एक घंटे में पचास वोल्ट विभवांतर से छियानवे हजार कूलाम आवेश को स्थानांतरित करने में उत्पन्न ऊष्मा परिकलित कीजिए। ये प्रश्न बहुत ज्यादा सिंपल, मैं एक पेज ले लेता हूं तब इसको बताता हूं आप लोगों को, ताकि आप एकदम अर्धवार्षिक में भी पूरा का पूरा नंबर लेकर आओ। देखिए क्या बोला है, एक घंटे में पचास वोल्ट, ठीक है, ऊष्मा परिकलित करने के लिए बोला है। क्या आपको मालूम है कि ऊष्मा मतलब होता है हीट, एच, तो एच बराबर फार्मूला क्या होता है, V into I into T, आपको मालूम है विभवांतर धारा गुणे समय, ये होता है ऊष्मा निकालने का सूत्र। और आपको मालूम है कि यहाँ V का वैल्यू कितना दिया है, पचास वोल्ट, V का वैल्यू कितना दिया है, पचास वोल्ट दिया है। आपको मालूम है I निकालने का सूत्र, धारा क्या कहता है, I बराबर होता है Q अपान के T। यहाँ से हम Q निकाल सकते हैं, Q बराबर क्या हो जाएगा, I into के T, ये Q का मान क्या हो जाएगा, I into के T हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या, ध्यान से समझने का प्रयास कीजिएगा। देखिए Q बराबर I T आया ना, तो जहां पे I T देखेगा वहां पे हम लोग Q कर देंगे। तो यहाँ फार्मूला क्या बन जाएगा, H बराबर V into, देखो I T आ गया ना, तो I T की जगह हम Q रख देंगे, तो ये हो जाएगा H बराबर वी क्यू। अब देखिए H बराबर क्या हो जाएगा, V, और V का वैल्यू यहाँ पे दिया था कितना, पचास वोल्ट, यहाँ पचास लिख देंगे।
इंटू क्यू, यहाँ पे कुलाम का वैल्यू कितना दिया, छियानवे हजार, यहाँ लिख देंगे छियानवे हजार। आवेश कितना दिया यहाँ पे, छियानवे हजार, क्योंकि क्यू से आवेश को डिनोट करते हैं आपको मालूम है, तो छियानवे हजार। अब यहाँ एच बराबर क्या हो जाएगा, जब इसको गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा यहाँ पे अड़तालीस दो तीन चार पाँच, इकाई दाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख अड़तालीस लाख, अड़तालीस लाख जूल आ गया। तो इसको किलो जूल में चेंज करेंगे तो एच बराबर कितना जाएगा, अड़तालीस सौ किलो जूल। ये हो गया आपका आंसर। इतना उष्मा परिकलित करेगी, बताइए कितना ज्यादा सिंपल है। तो यहाँ से चार नंबर भी आप लोगों को क्या हो गया, क्लियर हो गया। अब अगला प्रश्न देखिए क्या है। अगला प्रश्न है चौबीसवां कि उत्तल दर्पण के लिए सूत्र वन बटे एफ बराबर वन बटे you plus one बटे बी का निगमन कीजिए, जहां संकेतों के सामान्य अर्थ हैं। तो यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर ये नहीं करना चाहते हो एग्जाम में तो अथवा करके एक प्रश्न दिया हुआ है न्यूमेरिकल का, इसको सॉल्व कर दो कि निम्न परिपथ ज्ञात कीजिए। तो निम्न परिपथ में क्या क्या ज्ञात करना है, चित्र देख रहे हो, इस चित्र में दो चीज ज्ञात करना है, दो क्या तीन चीज ज्ञात करना है। पहला तुल्य प्रतिरोध, दूसरा परिपथ में कुल धारा ज्ञात कीजिए, तीसरा ए व बी बिंदुओं के बीच का विभवांतर ज्ञात कीजिए। और यहाँ पे आपको मालूम है कि दो प्रतिरोध यहाँ पे श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, फिर एक प्रतिरोध यहाँ चार ओम का जुड़ा हुआ है, दो वोल्ट के बैटरी लगी हुई है, ए और बी दो बिंदु है यहाँ पे। तो देखिए बहुत सिंपल कैसे हम लोग लगाएंगे, इसके लिए मुझे पेज की जरूरत पड़ेगी, पेज में ले लेता हूँ, ठीक है, पेज मैंने ले लिया, एक एक करके हल करते हैं। तो यहाँ से पहले चित्र के माध्यम पहला मैं हल करता हूँ। यहाँ से पहला हम लोग निकालने वाले हैं क्या, तुल्य प्रतिरोध, ठीक है। इस पूरे के पूरे ग्राफ का तुल्य प्रतिरोध हम लोग, इस पूरे पूरे परिपथ का हम लोग तुल्य प्रतिरोध निकालने वाले हैं। तो एक चीज ध्यान से देखिए, यह जो दो ओम है और यह दो ओम, ये दोनों किस क्रम में जुड़े हुए हैं, तो ये जुड़े हुए श्रेणी क्रम में। तो पहले इन दोनों को हल करेंगे हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे कि दो ओम तथा दो ओम, तो दो ओम तथा दो ओम के प्रतिरोध, दो ओम तथा दो ओम के प्रतिरोध श्रेणी क्रम में है। यहाँ लिखना पड़ेगा ताकि एग्जाम में तभी तो समझ में आ जाएगा, श्रेणी क्रम में है, ठीक है, दोनों श्रेणी क्रम में है। तो श्रेणी क्रम में है तो यहाँ पे इसलिए अगर हम तुल्य प्रतिरोध आर की बात करें तो तुल्य प्रतिरोध आर बराबर क्या होगा, तो सूत्र क्या कहता है कि R one plus R two, जितना भी प्रतिरोध है उसको जोड़ते जाइए, तो ये हो जाएगा आर बराबर आर वन की वैल्यू कितना है दो और are to की वैल्यू भी कितनी है दो, तो यहाँ से आर बराबर दो दूनी के चार ओम, चार ओम आ गया तुल्य प्रतिरोध, ठीक है, कितना आ गया चार ओम तुल्य प्रतिरोध। अब इन दोनों को मैंने हल किया तो यहाँ पे एक आ गया सिर्फ, इन दोनों को हल किया तो एक आ गया चार ओम। अब यह चार ओम और यह चार ओम, अब अभी किस क्रम में हो गया, समांतर क्रम में। तो अब यहाँ नीचे फिर हम लोग एक लाइन लिखेंगे यहाँ पे कि अब परिपथ, अब इसको हल कर दिया तो जो परिपथ बचा है इसमें क्या हो रहा है कि अब परिपथ चार ओम तथा चार ओम, चार ओम तथा चार ओम समांतर क्रम में है, समांतर क्रम में है, ये लिखना पड़ेगा आपको, समांतर क्रम में है। जब समांतर क्रम में है तो यहाँ पे तुल्य प्रतिरोध समांतर क्रम के क्या होता है, एक बटे आर बराबर, एक बटे आर बराबर क्या होता है, एक बटे आर वन जो कि चार दिया है प्लस एक बटे are to, are to का वैल्यू भी चार ही दिया है। जब इसको हल करेंगे तो हो जाएगा एक बटे आर बराबर एलसीएम कितना हो जाएगा चार, चार से चार कैंसिल एक, फिर चार से चार कैंसिल ऊपर एक, तो हो जाएगा एक बटे आर बराबर एक एक दो बटे चार। हमें तो आर निकालना है तो आर को ऊपर कर दो तो उधर चार ऊपर चला जाएगा, दो नीचे आ जाएगा, काट दो तो आर बराबर दो दूनी के चार, तो कितना दो बार में कट गया तो आर बराबर दो ओम। तो यह जो दो ओम आया है यह तुल्य प्रतिरोध पूरा फाइनल आया है। तो पहला हल हो गया, पहला तुल्य प्रतिरोध पूछा था जो कि कितना आ गया दो ओम आ गया। यहाँ तक आपको समझ आ गया। अब दूसरा पार्ट इसका सॉल्व करेंगे, ठीक है। इसका दूसरा पार्ट तो हम लोग यही सॉल्व कर देंगे। देखिए दूसरा पार्ट है इसका कि परिपथ में कुल धारा, ठीक है। क्या पूछा है कि परिपथ में कुल धारा, तो यहाँ पे देखिए वी का वैल्यू आपको दिया है, वी का वैल्यू कितना दिया है दो वोल्ट, तो दो का दो वोल्ट आपको वी का वैल्यू दिया हुआ है। यहाँ तक समझ आ गया आप लोगों को। आर अभी हमने निकाला, तुल्य प्रतिरोध कितना है दो ओम। आपसे पूछ रहा है कुल धारा आई, तो आई बराबर फार्मूला क्या होता है वी, आई बराबर क्या फार्मूला होता है, आई बराबर वी अपान के आर. क्योंकि देखो मैं फार्मूला निकालना सिखा देता हूँ, अगर भूल गए तो फार्मूला कैसे निकालोगे। ओम का नियम क्या कहता है, वी बराबर आई इंटू are कहता है कि नहीं। तो यहाँ से अगर आई निकालना है तो आई बराबर क्या हो जाएगा, वी इसी तरह आएगा, आर गुणा में उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा। तो यहाँ आई का वैल्यू कितना निकलेगा, वी का वैल्यू कितना है दो, और बटे आर का वैल्यू भी कितना है दो, दो से दो कैंसिल, आई बराबर एक, और धारा है तो एम्पियर में, मतलब धारा का वैल्यू कितना आ गया एक एम्पियर। बात खत्म, ये भी हल हो गया। अब एक प्रश्न और पूछा है, क्या बोला था तीसरा वाला कि बिंदु ए व बी बिंदुओं के बीच विभवांतर। तो ये जो बिंदु दिख रहा है आपको ए वाला और ये बिंदु बी वाला, इसके बीच विभवांतर ज्ञात करना है। तो चलिए ये भी तीसरा पार्ट में यहाँ सॉल्व कर देता हूँ। तीसरा पार्ट विभवांतर मतलब वी का वैल्यू, तो वी बराबर क्या होता है आई इंटू are, बात खत्म। तो वी बराबर धारा अभी निकाला हूं कितना आया है दो, धारा की वैल्यू अभी हमने देखा धारा एक आया है, धारा की वैल्यू कितना आया है एक एम्पियर, और आर कितना है दो, तो वी बराबर कितना आ जाएगा दो गुणा एक में करोगे तो दो, और यहाँ विभवांतर है तो इसका मात्रा क्या होगा वोल्ट होगा। बात खत्म, ये हो गया आंसर भाई। तो तीनों को हमने सॉल्व कर दिया है, बिल्कुल आसान है, और यहाँ से सारे नंबर आपके क्लियर हो जाएंगे। चलिए देखिए यहाँ से I start हो गया आप लोगों का खंड ख। खंड ख मतलब केमिस्ट्री के प्रश्न, और पहले ही आपको बोल दिया संतुलित करने के लिए। क्या बोल दिया है, पहले ही संतुलित। कितने प्रश्न है, चार प्रश्न चार नंबर के लिए बोला है निम्नलिखित समीकरण को संतुलित कीजिए। मेरे प्यारे बच्चों मैं डायरेक्ट इसको संतुलित करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ट्रिक जाके देख लेना मेरे चैनल पे कि संतुलित कैसे किया जाता है, मैंने स्टेप बाय स्टेप बता रखा है। देखिए ये आपका सी ओ टू है प्लस एच टू ओ मिलकर C six H twelve O six plus O two plus H two बना रहा है। मैं डायरेक्ट आंसर लिख रहा हूँ। इसको जब हम लोग संतुलित करेंगे तो हो जाएगा six C O two plus eight H two O, ठीक है। आप वहां पे बताना चलूंगा तो बहुत ज्यादा समय लग जाएगा। C six H twelve O six plus ये हो जाएगा सिक्स ओ टू और plus two H two O, बस ये पहले का हो गया, नोट कर लो। इसके बाद दूसरा अगर मैं लिखूं, दूसरा ये वाला कॉपर वाला, ये वाला हो गया, बी वाला लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ये बी वाला है, यहाँ बी का देता हूँ, ये ए का देता हूँ, समझ में आ जाएगा आपको। ये बी वाला है, तो बी वाला कैसे लिखेंगे, कॉपर सल्फाइड है ना, आ, तो यहाँ पे हो जाएगा two C U two S plus, three C O two बना रहा है two C U two O और plus two S O two, बस हो गया। इसी तरह सी वाला जल्दी से नोट करो क्योंकि एग्जाम में आप लोगों को यही करके आना है, ठीक है। सी वाला देखिए, सी वाला का क्या हो जाएगा, M N O two plus यहाँ हो जाएगा four H C L, four H C L, फिर M N C L two है ना, तो इसको कुछ नहीं होगा, इसी तरह का M N C L two plus H two O में क्या हो जाएगा, टू जुड़ जाएगा, टू एच टू हो जाएगा, और प्लस क्लोरीन भी इसी तरह का सी एल टू। इसके बाद सी वाला भी कर दिया हमने, डी वाला, एक लास्ट वाला देख लो, लोहा वाला और जल वाला, लोहा और जल मिलके क्या बनाएगा, तो या एफ ई है तो हो जाएगा थ्री एफ ई और प्लस आपका जल है तो हो जाएगा फोर एच टू ओ मिलके बना रहा है यहाँ पे, तो इसी तरह रहेगा F E three O four ferrous oxide और प्लस जल बना रहा है तो जल में हो जाएगा फोर एच टू, तो जल नहीं होगा हाइड्रोजन यहाँ पे निकल के आ जाएगा फोर एच टू, ठीक है। ये हो गया, बस आप लोगों का संतुलित हो गया, यही तो काम करना था यहाँ पे। तो कितना ज्यादा सिंपल है बताइए, बहुत। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 26। प्रश्न नंबर 26 क्या कहता है कि ब्लीचिंग पाउडर जिसे विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम क्या है और सूत्र लिखिए, क्या होता है जब इसे हवा में खुला छोड़ दिया जाता है। ब्लीचिंग पाउडर के दो उपयोग भी लिखिए और प्रश्न कितने नंबर के लिए, 4 नंबर के लिए। तो चलिए इसको डिटेल में हम लोग समझते हैं। तो इसको समझेंगे, हमें लिख के लेके आए बहुत अच्छे तरीके से कि 6, ठीक है, ये प्रश्न नंबर 26वां है आप लोगों का। तो लिखेंगे कि विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। क्या होता है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र की अगर हम बात करें तो C A O C L two होता है। जबकि विरंजक चूर्ण को वायु में उद्रावित किया जाता है, तो खुला छोड़ दिया जाता है, तो वो अपने गुणों में विकृति पाता है। वायु में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड इससे क्रिया करता है, जिस कारण कैल्शियम कार्बोनेट और क्लोरीन गैस उत्पन्न होते हैं। विरंजक चूर्ण के गुण नष्ट हो जाते हैं। और उसमें उपयोग भी पूछा था ना, तो पहला लिखेंगे कि ये विरंजक कॉटन टेक्सटाइल उद्योगों में लिनन लॉन्ड्री में विरंजित कपड़ों को धोने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। बिल्कुल जितना पूछा था उतना हमने क्या किया यहाँ पे बता दिया। क्लियर हो गया आप लोगों को। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 27, अयस्कों के सांद्रण से आप क्या समझते हैं, अयस्क के सांद्रण की मुख्य विधियों का वर्णन कीजिए। चाहे तो ये प्रश्न कीजिए या तो अथवा करके प्रश्न दिया है, कि रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, कितने प्रकार की होती है, प्रत्येक को उदाहरण से समझाइए। तो ये वाला प्रश्न तो बहुत बार आप लोग किए हो कि रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, कितने प्रकार की होती है, ठीक है। तो इसको अपने मन से भी कर सकते हो, लेकिन मैं इसका आंसर ये वाला बता देता हूँ। अयस्क के सांद्रण से हम क्या समझते हैं, एक विधि भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो चलिए उसका आंसर कैसे लिखोगे आप, देखिए इसका आंसर लिखोगे कि अयस्क सांद्रण की सामान्य विधियाँ, आप क्या डालोगे हेडिंग, अयस्क सांद्रण की सामान्य विधि, हेडिंग रहेगी आपकी। लिखोगे अयस्क या खनिज पृथ्वी से निकाले जाते हैं, जिनके साथ अनेक प्रकार के व्यर्थ पदार्थ होते हैं, जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं, गैंग कहते हैं। निष्कर्षण की प्रक्रिया से पहले उन्हें हटाना आवश्यक होता है। इस प्रकार गैंग का साथ हटाने से अयस्क में धातु की मात्रा अधिक हो जाती है, जिससे कि क्या होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, सांद्रण कहते हैं। और एक विधि भी पूछा था, तो एक विधि हम बता देते हैं, फैन प्लाउन विधि, ठीक है। फैन प्लाउन विधि हम लोग यहाँ पे जिक्र कर लेते हैं कि इस विधि में बारीक पीसे हुए अयस्क को जल एवं किसी उपयुक्त तेल के साथ एक बड़े टैंक में मिलाया जाता है। खनिज कण पहले ही तेल से भीग जाते हैं, जबकि गैंग के कण पानी से भीग जाते हैं। अब इस मिश्रण में से बुलबुलों के रूप में वायु प्रवाहित होती है, जिससे खनिज कण युक्त तेल के झाग या फेन बन जाते हैं, जो जल की सतह पर तैरने लगती हैं, जिन्हें बड़ी सरलता से जल के ऊपर से निकाला जा सकता है। जैसे तांबा, सीसा तथा जिंक के सल्फाइड का सांद्रण करने के लिए इस विधि का प्रयोग किया जाता है। देखिए कितना सिंपल है, आराम से मिल गया आप लोगों का। यहाँ पे कितने नंबर, छह नंबर मिल गया। आगे देखते हैं, अगला है उपखंड ग। अब उपखंड ग किसके प्रश्न रहेंगे आपका, बायो। बायो के प्रश्न रहेंगे, जिसमें से अट्ठाईसवां प्रश्न है, क्या है कि प्रतिवर्ती क्रिया का महत्व बताइए तथा सचित वर्णन कीजिए। तो चलिए देखते हैं प्रतिवर्ती क्रिया किसे कहते हैं, चार नंबर के लिए प्रश्न है। चलिए देखते हैं प्रतिवर्ती क्रिया। क्या लिखेंगे, ऐसी अनैच्छिक क्रियाएं जो अनायास, अविलंब, अन्यत्र एवं सहज की घटित हो, मतलब अपने आप होती रहे, ठीक है, उसमें हमारा कोई बस न रहे, अपने आप होती रहे, वैसी घटना को हम प्रतिवर्ती कहते हैं। और सुमन्ना संवेदी प्रेरणा पहुंचाने पर चालक प्रेरणा के रूप में अपवाह अंगों द्वारा तुरंत ही घटित हो जाती है, प्रतिवर्ती क्रिया कहलाती है। देखिए प्रतिवर्ती क्रिया के कुछ समान उदाहरण है, जैसे खांसना, ठीक है, छींकना, ये अचानक सी चीजें होती हैं, खांसना, छींकना, श्वसन मार्ग, सांस ले रहे हैं हम लोग, किसी ठोस कण से कण के पहुंचने पर, ठीक है। इसके बाद देखिए फेफड़ों से मुख के द्वारा तीव्र गति से वायु बाहर निकलती है, जिससे कि अवांछित कण वायु के दबाव से बाहर निकल जाए। तीव्र उच्छ्वास के कारण स्वर पट्टियों में कंपन उत्पन्न होने से खांसी की ध्वनि उत्पन्न होती है। छींकने छींकने में भी ऐसे ही होता है कि अंतर केवल इतना ही है कि इसमें वायु मुख्य स्थान पर नाक से बाहर निकलती है। दूसरा देख लो, नेत्र प्रतिक्षेप क्रिया, मतलब अपने से नेत्र जो आंखें बंद हो जाती है। नेत्र प्रतिक्षेप प्रतिक्षेप क्रिया किसी वस्तु के अचानक सामने आने पर पलकों को अविलंब झपकना नेत्र प्रतिक्षेप क्रिया कहलाता है। अगर आपकी आंखों में कुछ धूल कण पड़ने वाले रहते हैं तो आपकी आंखें तुरंत क्या होती हैं, झपक जाती हैं, तो यह प्रतिवर्ती क्रिया के अंतर्गत आता है। तीसरा है जानू झटक प्रति प्रतिक्षेप। ये क्या होता है कि यदि किसी व्यक्ति से स्टूल अथवा मेज पर बैठाकर उसके घुटनों के जानुफ्लक्स स्नायु पर थपथपाया जाए तो उसकी टांग स्वतः ही झटके के साथ उठकर आगे बढ़ जाती है। यह भी एक प्रतिवर्ती क्रिया है। इसके बाद चौथा देख लो, लार श्रावण प्रतिवर्ती क्रिया। वांछित भोजन के सामने आने पर लार का श्रावण होने लगता है। ये कैसी क्रिया है? प्रतिवर्ती क्रिया के अंतर्गत होता है। कुछ अच्छा अच्छा देखा नहीं, मुंह में पानी आने लगा। इसके बाद है कि अन्य उदाहरण भी है, जैसे उबासी आना, साइकिल चलाना, टाई फाइव करना, नृत्य करना तथा वाद संगीत आदि प्रतिवर्ती क्रियाओं के कुछ अन्य उदाहरण समान उदाहरण इसके हैं। बस इतना भी लिख दोगे ना तो आपको एग्जाम में पूरा नंबर दे देगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर उनतीस, गर्भ निरोधन की विभिन्न विधियां कौन सी हैं? ये भी प्रश्न कितने नंबर के लिए है? चार नंबर के लिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए इसको देखते हैं। देखिए सबसे पहले आप हेडिंग डालोगे गर्भ निरोधन की विभिन्न विधियां, ये हेडिंग आपकी रहेगी। चलिए कितनी विधियां हैं? तो पहला है यांत्रिक भौतिक अवरोध, दूसरी विधि को बोलते हैं रासायनिक विधि, तीसरी विधि को बोलते हैं शल्य चिकित्सा विधि, चौथा को बोलते हैं अंतरागर्भाशय जिसे गर्भ निरोधक कहते हैं, उपकरण आईयूडी के नाम से जानते हैं। तो चार विधियां हैं, जिसमें से पहला हेडिंग आपको डालना है यांत्रिक भौतिक अवरोध। इसमें लिखोगे कि नर योनि में शुक्राणुओं के प्रवेश को रोकने के लिए निरोधक का उपयोग करते हैं, जिसमें से पहला है कि मादाएं डायफ्राम या ग्रीवा टोपी का प्रयोग शुक्राणुओं के गर्भाशय तथा अंडावाहिनी में प्रवेश करने को रोकने के लिए करती हैं। ठीक है, ये यांत्रिक भौतिक अवरोध है। दूसरा आप लोगों का रासायनिक विधि, इसमें क्या होता है कि औरतें दो प्रकार की गोलियों का उपयोग करती हैं, जिसमें पहला है कि मुख्य गोलियां, ये गोलियां हार्मोन से युक्त होती हैं जो अंडाशय से अंडोत्सर्ग अंड डिंब के मोचन को रोकती हैं, जैसे उदाहरण माला डी सहेली। और दूसरा है कि योनि गोलियां, इन गोलियों में रसायन होते हैं जो शुक्राणुओं को क्या कर देते हैं, मार देते हैं। तीसरा होता है शल्य चिकित्सा विधि, जिसे वेक्स्टोटॉमी पुरुष नसबंदी कहते हैं। तो इसमें लिखेंगे शुक्रवाहिकों के एक छोटे से भाग को शल्य चिकित्सा द्वारा अलग कर देना वेक्स्टोटॉमी कहलाता है। शुक्रवाहिकाएं वे नलिकाएं होती हैं जो नरों में शुक्राणुओं को वृषण के माध्यम से मूत्र मार्ग तक क्या करती हैं, ले जाती हैं। और उसी में दूसरा आता है ट्यूबेक्टॉमी, जिसे हम लोग महिला नसबंदी बोलते हैं। इसमें लिखेंगे डिंबवाहिनी नलिकाओं के लिए एक भाग को काट कर अलग कर देना ट्यूबेक्टॉमी कहलाता है। और यह प्रक्रिया अंड डिंब को आगे डिंबवाहिनी तक गर्भाशय में जाने से क्या करती है, उसको रोकती हैं। इसके बाद देखिए चौथा विधि जो लास्ट है वह है अंतरागर्भाशय, जिसे गर्भ निरोधक यंत्र उपकरण कहते हैं। लिखेंगे कि जो कॉपर आयनों के स्रोत होते हैं जो मादा महिला के गर्भाशय में स्थापित किया जाता है, जो निषेचित अंड या ब्लास्टुला को गर्भाशय में स्थापित होने से क्या करता है, उसको रोकता है। बस ये चार विधि हैं, बहुत जल्द मैंने बता दिया, आप इसको बस नोट करके याद कर लेना, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी आपको एग्जाम में जब आप लिखोगे तो। इसके बाद है स्वपरागण क्या है? स्वपरागण के लिए आवश्यक अनुकूल तथा उनके लाभ और हानियां लिखिए चार नंबर के लिए। चलिए जानते हैं स्वपरागण, तो ये भी चार नंबर के लिए है। लिखेंगे हम लोग कि स्वपरागण के लिए आवश्यक अनुकूल पुष्प का द्विलिंगी होना आवश्यक है। नर एवं मादा भाग एक साथ परिपक्व होना क्या है? आवश्यक है। सबसे पहले लिखेंगे स्वपरागण के लाभ क्या है। तो स्वपरागण के निम्नलिखित लाभ हैं। कौन कौन से लाभ हैं? तो देखिए पहला लाभ तो यह है कि पुष्पों में स्वपरागण एक आसान तथा निश्चित घटित प्रक्रिया है जिसके कारण पौधों का वंश क्या होता है, चलता रहता है। दूसरा यह है कि इनको परागण क्रिया के लिए दूसरों पुष्पों पर निर्भर नहीं रहना पड़ता है। तीसरा है कि स्वपरागित पुष्पों का रंग, सुगंध तथा मधु उत्पन्न करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, जिससे पौधों की कम से कम ऊर्जा जो है उपयोग होती है। चौथा है कि स्वपरागण में परागण के लिए कम परागकणों की आवश्यकता होती है, जिससे परागकण व्यर्थ में क्या होते हैं, नष्ट नहीं होते हैं। वहीं पांचवा अगर हम बात करें तो स्वपरागित बीज शुद्ध नस्ल वाले समयुगी संतति होते हैं, अर्थात इनके पैतृक गुण यही रहते हैं। तो यह थे स्वपरागण के क्या लाभ। अब नीचे हेडिंग डालेंगे स्वपरागण की हानियां क्या क्या हैं। तो स्वपरागण की निम्नलिखित हानियां कौन से, जिसमें से पहला है कि स्वपरागण से उत्पन्न बीज उत्तम श्रेणी के नहीं होते हैं, ठीक है। दूसरा है कि स्वपरागण से उत्पन्न पौधों में समय के साथ रोगों के प्रति क्षमता क्या होती रहती है, कमी होती रहती है। इसके बाद तीसरा लिखोगे स्वपरागण से उत्पन्न बीजों से बने पौधे क्या होते हैं, कमजोर होते हैं। चौथा है स्वपरागण से उत्पन्न बीज संख्या कम, भार में हल्के तथा छोटे होते हैं और ऐसे बीज शीघ्र नहीं पकते हैं, ठीक है। इसके बाद छठा है कि स्वपरागण द्वारा नई जातियों की उत्पत्ति नहीं हो सकती। बस इतना लिख दोगे तो आप लोगों का काम क्या हो गया, बिल्कुल बंद। चार नंबर का है, छोड़ के आइएगा मत। इसके बाद है यहाँ पे इकतीसवां, पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन पर निबंध लिखिए, छह नंबर के लिए। या नहीं जानते हो तो अथवा करके मेंडल के आनुवंशिकता के नियमों को विवेचना कीजिए। तो हर एक व्यक्ति को मालूम होगा कि मेंडल के आनुवंशिकता नियम आराम से लिख दोगे, लेकिन मैं सोल्यूशन इसका बता देता हूँ। ये आपको थोड़ा ढूँढने में परेशानी होगा, लेकिन मैं इसका बता देता हूँ आप लोगों को। पुष्पी पाद में लैंगिक जनन पर निबंध, ठीक है। चलिए इसका आंसर नोट कीजिए। वो तो आप मेंडल आराम से आनुवंशिकता का लिख दोगे, ये वाला खोजने में आपको थोड़ा डिफिकल्ट होगा, इसलिए मैं इसका सोल्यूशन बता देता हूँ। दोनों में इसको ये कहीं वैसे करना है। लिखिए, पुष्प एक महत्वपूर्ण पौधों की विशेषता है जो वन्य जीवन का अभिन्न हिस्सा है। यह निबंध पुष्पों में लैंगिक जनन के विषय में है, जो पौधों के जीवन के महत्वपूर्ण पहलुओं में से एक है। पुष्पों में लैंगिक जनन, पुष्पों में लैंगिक जनन एक प्रकार की वाणिज्यिक प्रक्रिया है जो पुष्प के विकास की महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इस प्रक्रिया में क्या होता है कि पुष्पों के लैंगिक अंगों के मिलने से बीज बनता है, जो बाद में नए पौधों की उत्पत्ति के लिए क्या होता है, जिम्मेदार होता है। उसी में लिखोगे कि लैंगिक जनन की प्रक्रिया, ठीक है, पुष्पों के लैंगिक जनन की प्रक्रिया में पुरुष पुष्पों की जीवंत कोशिकाओं को गर्भाशय से निकाल कर ले आते हैं, जो महिला पुष्पों के गर्भाशय से आए गर्भ बीजों के साथ मिलते हैं। यह मिलना लैंगिक योग्यता को पूरा करता है और बीज का निर्माण करता है। इसके पश्चात बीज उत्पन्न होता है, जिससे वायु, पानी, जीवों या कीटाणुओं के माध्यम से पूरे पौधे में ले जाया जाता है। यहाँ तक कि यह प्रक्रिया विभिन्न पौधों के लिए भी विभिन्न हो सकती है, अलग-अलग हो सकती है।
इसके बाद लिखोगे आगे, लेकिन इसका उद्देश्य हमेशा एक ही होता है, नए पौधों की उत्पत्ति का संभावना सृजना करना। संक्षेप में अगर बात करें, पुष्पों में लैंगिक जनन एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है जो नए पौधों की उत्पत्ति के लिए आवश्यक है। यह प्रक्रिया पूरे पौधे के जीवन के लिए महत्वपूर्ण है और इसका अध्ययन और समझना हमारे प्राकृतिक वातावरण के अध्ययन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। बस हो गया, इतना ही आप लोगों को लिखना है। ये क्वेश्चन भी हमने क्या किया, कंप्लीट करा दिया। अब ये अर्धवार्षिक पेपर क्या हो गया, बिल्कुल खत्म। तो यही अर्धवार्षिक पेपर आने वाला है आपके स्कूल में और पूरा का पूरा सोल्यूशन बता दिया, एक भी क्वेश्चन छोड़ा नहीं हूँ। जाइए आराम से 70 में 70 नंबर लेकर आइए और हर एक व्यक्ति के पास वहां शेयर कर दो जो class 10th में अर्धवार्षिक परीक्षा अपने स्कूल में देने वाले हैं, उनके पास एक वीडियो पहुंच पाए ताकि वो भी 70 में 70 नंबर लेकर आ पाए। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।